हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं हाल ही में अनुशकर शर्मा ने कुछ ऐसी तस्वीरे अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की हैं जो पूरे सोशल मीडिया पर तहल का मचा रही है इतना ही नहीं उन फोटोज पर पती विराट कोली का कमेंट भी सुर्खियों में आया है हालो फ्रेंड आप दिख रहें नियूज ग्रिल और मैं हूँ नेहानन टीम इंडिया के कप्तान विराट कोली इन दिनों वेस इंडीज दौले पर है विराट के साथ उनकी पत्मी अनुशका शर्मा भी इन दिनों वेस इंडीज में ही है अनुशका शर्मा ने सोशल मीडिया पर बिक्नी में एक फोटो शेयर की है जो वारल हो रही है बता दे कि इस फोटो पर विराट का कमेंट लोगो का दिल जीत रहा है इन तस्वीरों में अनुशका ने औरेंज कलर की बिक्नी पहनी है और साथ ही स्टालिस शश्मा भी लगा रखा है फोटो शेयर करते हुए अनुशका शर्मा ने कैप्शिन में लिखा सन किस्ट अन ब्लेस्ट इस पर विराट कोली ने क्यूट सा कमेंट किया है अनुशका की फोटो पर विराट ने दिल वाली इमोजी बनाई है इस कमेंट को देखकर फैंस दोनों को ब्लेसिंग दे रहे हैं वहीं अनुशका के फ्रेंड और सेलर भी उनकी फोटो पर कमेंट कर रहे हैं वैसे अनुशका शर्मा ने इन दिनों बॉलिवुट से छोटा सा ब्रेक ले रखा है और पती विराट के साथ क्वालिडी टाइम स्पेंड कर रहे हैं इससे पहले भी सोशल मीडिया पर अनुशका और विराट की कई तस्वीरे वाल हो चुकी हैं अनुशका शर्मा सोशल मीडिया पर काफी आक्टिव रहती हैं और अकसर तस्वीरे शियर करती रहती हैं अनुशका शर्मा के इंस्टाग्राम पर 26.9 मिलियन फॉलोष भी हैं साल 2017 में अनुश्का और विराट ने इतली में प्राइविट सेरिमरी में शादी कर ली थी अनुश्का ने हाल ही में अपने एक इंटर्व्यू में बताया कि कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि एक एक्टरस को 29 साल की उमर में शादी नहीं करनी चाहिए अनुश्का ने कहा कि अब दर्शक अलाकार को सिर्फ परदे पर देखना पसंद करते हैं उन्हें उनकी नीजी जिन्दगी से कोई मतलम नहीं होता चाहे वो शादी शुदा हो या फिर मा बन गई हो हमें इस मानसिक्ता से बहान निका जाना चाहिए अनुश्का ने आगे कहा कि मैं प्यार में थी और अभी भी इश्क में कैद हूँ शादी एक नैच्छल प्रोसेस है और है एक ऐसा बंदन है जो दो लोगों के रिष्टे को मस्बूत बनाता है अनुश्का आगे कहती है कि मैं हमेशे इस बात के लिए खड़ी रही हूँ कि महिलाओं के साथ समान बरताफ किया जाए बता दे कि अनुश्का को आखरी बार शारुखान की फिल्म जीरो में देखा गया था उसके बाद उनकी अब तक कोई फिल्म परदे पर नहीं आई है अब मुझे यानि नेहारंद को देज अजासर ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलें